हेलो दोस्तों हिंदी मेर भी सुनीती चैनल में आपका फिर से स्वागत है कैसे हैं आप सब दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए फिर से आज यूपी टीजीटी पीजीटी हिंदी के 2021 का जो आपका पेपर होने वाला है उसके टॉप MCQ की टैस सेरीज लेकर आए हैं जिसमें आज आपका हिंदी प्रेक्टर सेट जो है तीन है आप इसको पढ़िए और आगे बढ़िए दोस्तों इसमें हमने जितने भी कोशन्स लिए हैं वो आपके टॉप MCQ में आते हैं आप इस वीडियो को पूरी जरूर देखना क्योंकि जितने भी कोशन्स हैं वो आप कि आगामी परिक्षा के लिए बहुत ही महत्वण साबित होने वाले हैं दोस्तों अगर आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा आप से अनुरूद है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को इट कर दीजिए जिससे आपको नई कोशन की स्रीज जिसमें आपका पहला आपका कोशन है आज इसमें आपका पहला प्रशन है आदिकालिन कावे में किस प्रवर्ती का अभाव है प्रकृती चितरन रास्टे चेतना भक्ती या फिर्शनगार जो आदिकालिन कावे था जो उसमें रचनाई हुई थी उसमें जो अभाव था उसमें प्रकरती चितरन भी था भक्ती भी थी श्रंगार भी था लेकिन उसमें राष्टे चेतना का अभाव था चलिए अगले प्रशने पे चलते हैं राहुल साकरत आयान के अनुसार हिंदी के प्रथम कभी है सरहापाद शाली भदर सूरी चंदर बरदाई स्व मंतरादी द्वारा सिध्धी प्राप्त करने वाला साहित्य है सिध्धी प्राप्त कभियों का साहित्य है या सिध्ध धरम का सैधानतिक साहित्य है या फिर वजरियान परंपरा के सिध्ध आचार्यों द्वारा रचित साहित्य है तो आपको बताना है कि सिध्ध साहित्य से तातपर्य क्या है तो जो सिद साहिते से तातपर्य है वह वजरियान परंपरा के सिद आचार्यों द्वारा रचित साहिते हैं उसको हम सिद साहिते बोलते हैं चलिए बगले प्रशन पे चलते हैं प्रशन नंबर आपका चार सिद्ध कवियों में दार्शनी कवी हैं सरहपाद, कढपा, कोरकनात या फिर लुईपया तो जो सिद्ध कवियों में आपके जो दार्शनी कवी कहलाएं हैं वो कढपा कहलाएं हैं चलिए अगले प्रशने पे चलते हैं सिधो की वाम मारगी भोग परदान साधना की प्रतिकिर्या स्वरूप पनपा संप्रदाय है जो सिधो की वाम मारगी भोग परदान साधना थी उसकी जो प्रतिकिर्या हुई थी उसके स्वरूप जो संप्रदाय आया था वहें आपका नाथ संप्रदाय था चलिए अगले प् किस संप्रदाय में हुई है तो वह नात संप्रदाय में हुई है जो नात थे वो नारी की संप्रदाय है नारी की जो निंदा करते थे चलिए अगले प्रशन पे चलते हैं प्रशन नंबर साथ है आपका आधिकाल में किस प्रकार के साहित्य की रचना अधिक हुई है जैन साहि प्राशन नाटो ने प्रश्राक का परचार प्रसार करने के लिए जो प्रियोग आपका अववट भाशा का प्रियोक जो आपका अववट भाशा प्रशन नमबर आपका नो है, संधा भाषा का अर्थ है, अन्तहा साधना अंतमक अनुभूतियों के संकेत करने वाली प्रतिक भाषा, करकश शब्दों से युक्त प्रकृत भाषा, मदुर शब्दों से युक्त पाली भाषा, या फिर तस्सम शब्दों से युक्त प्रकृत भाषा तो जो संदा भाषा का अर्था वह जो अन्ताहसा साधनात्मक अनुभूती होती थी उसको संकेत करने वाले जो प्रतिख भाषा होती थी वह संदा भाषा कहलाती थी चल एगले प्रशने पे चलते हैं संदा भाषा का प्रयोग किया है संदा भाषा तो आपको पता चल बता है कि अलग-अलग साहित्यकैरोन अलग-अलग यहां पर पुछा गया है कि डॉक्तर नरॉत्म स्वामी ने किस सब्स न दोस में इस न दोस्तों बताना चलते हैं रासोशब्द का संबंद रासोशब्द का संबंद रसायन से किसने जोड़ा है अब ही आपको मैं नहीं बताया कि अलग-अलग साहत्यकार ने रासोशब्द की विद्पति अलग-अलग शब्द से मानी है तो यहाँ पर डॉक्टर नरौतम स्वामी के बारे में था और प्रशन नमबर 12 में सीधा पुछा गया कि रसायन से किसने जोड़ा है आचारे राम-चंद्र शुक्र डॉक्टर नरौतम स्वामी गणपति चंद्र गुप्त राहुल साक्रतियान बताईए आप इसमें तो इसमें है आपका आचारे राम-चंद्र शुक्र जी ने जो ह रशायन सब्द जोड़ा है राशो सब्द के साथ चलिए अग्रे प्रशन पे चलते हैं आपका प्रशन नंबर 13 अब आप देखें विशल देव रासों में राजा बीसल देव के साथ किसके विवाव और पुनर मिलन की कथा है तो इसमें हैं बताना है कि विशल देव राज जाते उनका जो पुनर बिलन विवाग था वो किसके साथ था राजेश्वरी फानूमती राजमती या फिर सहींओ की था तो दोस्तों शे खुमान के युद्धो का वर्णन है ये चार ओप्षन दिये गए हैं आपको तो इसमें से ये चार ओप्षन है आपके तो इन चारों में से आपको बताना है कि खुमान रासों में क्या है तो आपका इसमें D आंसर सही है चितोड के खुमान के विद्धो का वर्णन है इसमें बी और सी दोनों ही तो आपको बताना है तो इसमें जो अर्ध परमानिक माना गया है वह आपके परमाल रासों को और परत्वी राज रासों को या फिर वीर का था तो इसमें आपको बताना है कि किसको माना गया है तो यह है अर्विरती राज रासो जो है आपका है वीर का था है चलिए अगले प्रशन पे चलते हैं परत्वी राज रासो के रचना विदान में सरवाधिक विवादास पत्पक्ष है प्रवंदात्मक्ता या फिर पात्रों का नामकरण या फिर भाशिक सरवाधिक रचना या हैं पता दो किसी ने परमानिक और किसी ने इसको आप परमानिक माना तो इसमें परमानिक उमें बताना है आचारे राम छंदर शुक्र गोर शंकर हरी चंदर ओजा डॉक्टर वूलर डॉक्टर शाम सुंदरदाज तो दोस्तों जो डॉक्टर शाम सुंदरदाजी हैं उन्होंने इसको परमाणिक माना है फिर है आपका प्रशन नंबर पुर्ण आपका उन्य चंदर बरदाई को परत्वी राज का समकालीन किस ने कहा गार्षा दाना है आपके उततर मुझे लगता है कि सब भी सही जा रहे होंगे और जिसके प्रशन उत्तर विल्कूल सही जा रहे हैं इसका मतलब उनकी तैयारी बहुत बहुत अच्छे सी की है नहींने अगला प्रशन है चंदों का अजय खर कौन सा गरंध कहलाता है अगले प्रशन नमब करस्ण को संबन्दित है नल दलपती विजय, नर्पती नाला, नल सिंग, मदुकर भट तो ऐसे रासो ग्रंथ की हमें उसमें रचनाकार का नाम बताना है जिसकी रचना अजवेर के शासक से संबन्दित है तो इसका आपका भी अंसर से ही है नर्पती नाला की जो रचना है वे अजमर की शासक से संबंदी थे चलिए बगले प्रशन पे चलते हैं प्रशन नमबर आपका 22 या गया रासो काविय और उनके रचनाकार के संबंद भी निमली लिखित में से कौन से एक सही सुमी दे थे परत्वी राज रासो जगनिक परमाल रासो कहलर अमीर रासो नरपती नहला कुमा रासो जो है दलपती विजय के द्वारा लिखा गया है चलिए प्रशन पे चलते हैं निमले लिखित कृतियों और उनकी कृतिकार के संबंद में अस्यत्य कथन को चुनिए वहां पर हमने जो है मिलाया था कि उसमें एक ही सही था लेकिन यहां पर एक गलत है आपका तो परम आपका यह 23 का जो आपका उतर होगा वह वाटी ठीक है यह आपका टी होगा जनीदस सूरी के लिए यह पधुकर्चिक है चलिए प्रशन पे चलते हैं प्रशन नमबर आपका है 24 जो पर देखे इसको हिंदी कावे में प्रयुक्त होने वाले 12 मासा सबसे पहले जो है मिलता ह है रावर्वेल में किस क्र्थमीला था है हिंदी कावे में प्रयुक्त होने वाला 12 मासा है वह बहुता है सबसे हैं किस का इस सम्थ में हुआ हुआ प्रकृत पैंगलम में उपलब चंदों के आधार पर किस कावे की कलपना की गई है किस की कावे की कलपना की गई है विजयपाल रासो हमीर रासो बीसल देव रासो या फिर परमाल रासो प्रकृत पैंगलम में उपलब चंदों के आधार पर बताना है दोस्तों यह तो आपका 25 जो आपका उतर होगा हमी रासो अगले प्रस्शन पर चलते हैं आपके राठोर दी ख्यात में किस किन गरंथों का उल्लेक हुआ है पर्थवी राज रास और प्रमाल रासो जै चंद प्रकाश और जै मैंक जस चंदरी का हमी रासो पर्थवी राज विजय पाउम चरिव या फिर इठेड़े इनवी चरिव जिसमें बताना है दोस्तों आपको की राठोड़ा रीख्याता किन गरंथों में किन गरंथों का उल्लेक है तो दोस्तों इसमें आपका उत्तर सही होगा तो इसमें आपको बताना है जै चंदर प्रकाश और जै मैंक जस चंदरी का इसमें राठोड़ो रीख्याता गरंथों का उल्लेक हुआ है चलिए अगले प्रशन पे चलते हैं आपके प्रशन नंबर 27 कन नहीं तो जो कन्योश के राजा थे जैचंद की जो वीरगा था थी उसका उलेक या उसका गान किसमें किया गए है तो इसमें आपको बताना है तो आपका इसका उत्तर हो गा ए भठ के दाकृत जैचंद प्रकाश में Anrain के नाम पर इसका रचना है चले अगले प्रशना पर चलते हैं अधीकाल के आन्तिम चरन के प्रसीद कवी कौन थे अबदुर्यमान अमिर खुस्रों संभू सरहपाद से वताना तो जो आदी काल के अंतिम चरन लैससी सब चल रहा था तो इसके प्रसीद कवी कौन तो इसकी प्रसीद कभी थे अमीर, खुश्रोजिन की पहलिया, सुखने बहुत ही प्रसीद रहे हैं, अगला प्रशन है, पर्थवी राज रासो को चंदर बरदाई अपने जीवन काल में पूर्ण नहीं कर सके, रासो को पूर्ण करने का कार्या उनके पूत्र नहीं किया, उन प्रशन पर चलते हैं, प्रशन नंबर तीस आपका, प्रथवी राज रासो में कभी ने प्रकृती के किन रूपों का वर्णन किया है, आलंबन वे अनुभाव, संचारी भाव वे उद्धीपन, अनुभाव, संचारी भाव, आलंबन वे उद्धीपन, तो प्रथवी राज अब आपको आपको यह वीडियो पसंद आई होगी इसमें जितने भी आपके प्रशन आपके एक्जाम में आता ही आता है इसलिए आप इसके तयारे अच्छे से करना अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो इसको जादा से जादा लाइक एंड शेयर करें